कि आप सभी का हमारे नई वीडियो में कि अब जाए यहां पर एक रवर्ट नाव जाए वीडियो आज हम इसके माइलेज को सेट करने को लेकर डिसकस करेंगे तो आएए देखें तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्योंकि हमारे जो कारबुरेटर है वो इस यूटिलिटी बॉक्स के पीछे होता है तो पहले हम इस य यहां पर एक रवर की कैप लगी होगी इस रवर की कैप को हमें निकालना होगा ताकि हम इसमें जो यह वाला जो एक स्क्रू है इसको फ्यूल मिक्शर कहते है इस फ्यूल मिक्शर तक हम पहुंच सकें तो यह हमारी अप्रोच में आगे देखिए इसको थोड़ा साफ कर दे है कोई चेंज नहीं करना उसमें और नहीं उसके fix accelerator को चेंज करना है हमें सीर्फ और सिर्फ यह करना है कि इसको clockwise और anti clockwise बहुत धीमे धीमे घुमा के देखना है और observe करना है कि engine rpm भढ़ता या नहीं आजए देख़की इसको तो उसके लिए हमें यूटिलिटी बॉक्स में सिर्फ एक स्क्रूड्राइवर की जरूद होगी बागी किसी भी चीज के हमें जरूद नहीं माइनस वाला जैसे कि अभी आप साउंड को अब्जर्ब कर पा रहे होंगे ये लगभख अब यहां पर हमें इसको स्कूरूड्राइवर को लगाना है और सबसे पहले हम इसको क्लॉक्वाइज घुमाएंगे बहुत धीमे और अब्जर्ब करेंगे कि इंजिन की जो स्पीड है वो बढ़ रही है ये कम हो रही है आईए देखें कि देखिए जिसे की क्लॉक्वाइज घुमाने पर अब ने देखा कि आरपीम हलका सा बड़ा है अब यहां पर हलका सा कम हुआ है तो इसको वापस एंटी क्लॉक्वाइज घुमाएंगे यहां पर कम हुआ है इस पोजिशन पर लगबग इसका जो आरपीम है वो मैक्सिमम जा रहा है तो हम इसको यहीं पर एदेटिस छोड़ देंगे और वापस अपनी यूटिलिटी बॉक्स को लगा देंगे इसमें अब शुकि फ्यूल मिक्सर को सेट करने के बाद में इंजन का रपीम हलका सा बढ़ गया है तो इसके लिए वह में जो फिक्स एक्सलेटर है उसको भी थोड़ा से सेट करना पड़ेगा ताकि यह ज्यादा फ्यूल कंजूम ना करें तो उसके लिए हमें इस तरह आना होगा यहां पर यह वाला जो स्कूट कि यह हमारा फिक्स एक्सलेटर होता है इसको अलगा तो घुमात है कि तेज हो गया कि इसको लगबग आट सो आर्पीम पर हम छोड़ सकते हैं तो यह लगबग आट सो आर्पीम है तो हमने इस तरीके से इसको छोड़ दिया है है अवर्यवन वेलकम इन वीडियो और आज की वीडियो में हमई हरो में हेशेस MAYलेज करते हैं जैसे कि हम को आपको अपनी वीडियो में बताते हैं कि मैंगा कार्भुरेर को साट करने के लिए हमें दो चीजों के बिसमें पता होना चाहिए, तो इसमें जो पहला है हमारे पास में, वो होता है इसका ये, जिसकों फिक्स एकसिलेटर कहते हैं, और दूसरा होता है ये, यहां पर, ये होता है फ्यूल मिक्चर, तो इन दोनों की साहँता से हमें इसका मालेज स्ट करेंगे, तो Init इसका जो फ्यूल मिक्षर है उसको क्लॉक्वाइज घुमाना होता है और इतना टाइट करना होता है कि घुमना बंद हो जाए तो आप देख सकते हैं कि यहां पर यह भी बंद हो गया है अब क्यूंकि हमने फ्यूल मिक्षर को टाइट किया है इसलिए थोड़ा सा फिक्स एक्सलेटर को बढ़ाना पड़ेगा नहीं तो गारी चालू नहीं होगी तो लगवद एक राउंड इसको भी हम बढ़ा देते हैं कि अब गाड़ी को में चालू करना हैरा तौ इसको हम मारी आता जालू है अब आप करना यह है कि इसकी क्लॉक वाीश हमें वापस खुलना है और यह लोटिस करना है कि किस प persön कोले बढ़ेर इसका जो अंचे पूस्ट है कि हम आपको । आम यहां पेसे तो इसको कूड अब जैसे जैसे हम इसको खोलेंगे आप नोटिस करेंगे कि इसका जो इक्सलेटर हो बढ़ता जाएगा अब जो अब जो गयादा तो आप हुआ है और यह को खोलेटर ने अब जो खोलेंगे कि अपधियो यह कोज़ा थे अफिर्च के बाद में इसका जो इसको घुटे जोटर करें इसको अब करते हैं और एक हजार यह आट सो आर्पियम के अप्टिमिम लेवल पर लेके आखे आखे तो यह लगवग हमने इसको आट सो आर्पियम पर सेट दिया है इसको चेक करने के लिए कि यह हम इसकी हेड़ लाइट आन करते हैं इसके यह जार से बिलिंक करती है कि आप देख सकते हैं कि इसकी जो लाइट है वह थोड़ा थोड़ा बिलिंक कर रही है मतलब्सका जो आर्पियम हो लगवक हजार साय आठ-छो आर्पियम के बीच में हैं ज़ colored अग वह अदा हेलो एवरीवन वेलकम इन दिस वीडियो और इस वीडियो में हम पैशन प्रो के ऊपर बात करेंगे आई इसके कार्बुरेटर को एक बार ट्यून करने की कोशिश करते हैं तो कार्बुरेटर को ट्यून करने के लिए सबसे पहले हमें जिन दो वाल्व की जरूत पड़ती है उन में से एक होता है fix accelerator और दूसरा होता है इसका fuel mixture तो fuel mixture लखी लीज गाड़ी में left hand की तरफ होता है आपको यह जो power start जिसके उपर लिखा होता है यह पैनल आपको खोल के अलग करना होगा यह आसानी से अलग हो जाता है अब उसके बाद में आप देख सकते हैं यहां पर अब कार्बूरेटर में हमें जिन दो चीजों की दोद पड़ेगी उन में से यह पहला है जहां पर आपको स्कूरूड्राइबर की टिप दिख रही है उसका फिक्स एक्सेलेरेटर होता है और यह जो ब्रास का एक स्कूरू दिख रहा है जो कि अंदर की तरफ है एक के पर नमारे को आम चीछ पीजिए उन इसल स्कूरू की में संदक्राइबर काई और हम्हें क्लो इसको घुमाते हैं और ताइट कर दें पूरत है कि अंधी में होता है मैक्सिमूम होताया अब कि अब बाद में हमें कार्डी को स्टार्ट कर्ना है क्यों कि हमने की फ्यूल फिल का जो रीष्यो है वो थोड़ा सा गड़बढ़ा आता इसलिए असलिक आसने से बला और मोगा हम लगभख एक राउंड तका इसका already a March की आव पार करास आप को कार्परेटर को सेट करते मPor Hydra को का कि अ उफ्मдеछ रखना है और के बंद नी होनी चाहिए अब यह एमारी गाड़ी चालू है आप दीमे दीमे anti clockwise इसके fuel mixture को हम anti clockwise घुमाएंगे और यह चीज़ notice करेंगे कि कहां पर इस गाड़ी का rpm maximum होता है अब आप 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 आपस्जर्व करेंगे कि इसका जो आर्पीयम दीमे दीमे बढ़ेगा तो इस पोईशन पर आके लगवब तीन राउंड गुमाने के बास में हमारी जो एंजिन आर्पीयम में मैक्सिमम हो गया है अब हम इसके फ्यूल मेक्शर को अब हम इसके फिक्स एक्सिमरेटर को अप्तिमिम लेवल पर लेके जाएंगे और उस लेवल पर यानि 1800 अर्फिम के वीच में इसको लाके छोड़ देंगे ताकि गाड़ी आसानी से बंद ना हो आप कोशिश कीजिए कि जब आप फिक्स एक्सिमरेटर को सेट करें तो आप अपनी हेडलाइट अन कर लें ताकि गाड़ी के उपर जो एडिशनल लोड होता है टाइनुमा का वो लग जाए और गाड़ी आसानी से बंद ना हो और उस पोजिशन में जब आप इसको सेट करेंगे तो गाड़ी बंद नहीं होगी तो इस तरीके से भी हमने इसका कार्बूटर सेट किया है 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 हई है हाला है कि वेल्क में एंतिस वीडियो आजके इस वीडियो में हम ही रों डास्प्लैंड यह जो अभी हीर्व प्लेंडर के नाम से जानी करती है कि मैलेच की कुछ बेसिक से बारे में डिसकस करेंगे तो ये हमारे टूल बॉक्स में निकले हुए कुछ बेसिक टूल्स है इसमें हम देख सकते हैं कि ये लग पाना है और ये उसका एक होल्डर तो आई इसके मदद से में इसके प्लक को खोलते हैं अब देख सकते हैं कि इसमें काफी मात्रा में कारवन जो है आया है तो आइए सब से पहले इसको साफ करें और उसके बाद में इसके मायलेज को सेट करने की कोशिश करेंगे मैलेज को सेट करने से पहले आपको इसके जो दो important content है जो कि मैलेज सेट करने के काम आते हैं वह पहला ये होता है Auto accelerator और इसको fix accelerator भी कहते है और दूसरा होता है ये fuel mixture देख सकते हैं ध्यान से fuel mixture तो इसमें जो auto accelerator या fixed accelerator का काम होता है वह गाड़ी के stand by RPM को control करना तो आज इन दोनों की मदद से ही हम इसका मैलेश सेट करेंगे मैलेश को सेट करने के लिए सबसे पहले हमें यह जो फ्यूल मिक्षर है इसको पूरा टाइट करना होता है कि इसको क्लॉकवाइज गुमाके इतना टाइट कर दिया जाता है कि वापस इसमें कोई जगा न रहे प्लाइज ज्यादा भी टाइट नहीं करना है जैसे कि हमने भी इसको कर रहे हैं और तो फ्यूल मिक्षर है वो टाइट कुम ने कर दिया है अब यह से यादा नहीं गूम अब आईए इसको एक बार चालू करते हैं और फिर इसको सेट करते हैं अब जैसे से में इसको खोलेंगे वैसे वैसे इसका ऑट्रेक्सलेटर जो होगा तो हमें हमें इसको उस पॉइंट पर सेट करना है जहां पर यह एकसलेटर सबसे आधा हो और इस फिक्स एकसलेटर के माकिन से इसके आरपियंद को कंट्रोल कर लेता है अपने देखा कि इन पहले इसको पुल्टाइट किया और उसके बाद में दीमेंदी में कोला और जिस पोजिशन पर आकर गाड़ी का एकसलेटर मैक्सिमम हो जाता है वहां पर आकर इसको छोड़ देते हैं और उसके बाद में इस फिक्स एकसलेटर से इसको सेट तरते हैं हुआ हुआ है हलो फ्रेंड्स गूड मॉर्निंग मैं हूँ रणवीर और मैं आज आपके लिए लाया हूं एक ऐसा वीडियो जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि हिरो 10 स्मार्ड विए ऊसां का मायलेज कैसे बढ़ा जाता है मारी बाइक का माईलेज 50 सबस्ट आपच पन के बीच जो इस सेग्मेंट की किसी भी के लिए बहुत कम और नो इस裡 पीसिद स물गे कर सकते हैं कि इसका Armen रहा है तो इसके हिसाब से तो माइलेज अच्छा होना चाहिए लेकिन एक रिल्ड करते हैं कर्फारी की सेंग को करते हैं साथ के दोस्तों किसी भी बाइक का माईलेज करने के लिए हमें कारबोरेटर में दो चीजों के बारे में पता ho нужен पेहला होता है कि घूल मिक्शे और दूसरा होता है विए आप देख सकते हैं इस बाइक में ये जाकर अपना माईले सेट करने का प्रोसेजर को आगे बढ़ाएंगे चलिए इसको ओपन करते हैं हमारे दोनों पैनल रेक्ट उसे से कनेक्टेट थे हमने अपने पैनल फोल दी अब हमें हमारा कार्बुरेटर बिल्कू क्लियरली नजर आदा है हम देख सकते हैं कि यह कार्बुरेटर में यह वाला जो पॉइंट है जो कि स्प्रिंग से कनेक्टेड है यह हमारा फिक्स एक्सलेटर है ते ये जो पॉइंट है जो कि आप देख सकते हैं ब्रास मैटल का बना हुआ है ये हमारा फ्यूल्र मिक्सेर है तो हम पहले इसको अक टाइट करेंगे उसके बाद हम अपनी काड़ी कुछ स्टाइट करेंगे तो पहले इसको क्लोक है टाइट कि हम इसको तब तक घुमाएंगे जब तक कि टाइट नहीं हो जाता है और यह टाइट हो गया चलिए फिक्स एक्स लेटर के ऊपर अपना ये इस टू ड्राइवर ऑपरेट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे बहुत सारे ऐसे व्यूवर्स हैं जो हमसे कई इसे सवाल पुश्ते हैं कि भाई जब हमने अपना फ्यूवर्स डाइट कर दिया है जिससे कि हमारे फ्यूवर्स कग वर जाता है तो फिर हमें इसको टाय। करने की क्या ज़ूरत है या इसको यह क्राउंड करने की क्या ज़ूरत पड़ती इसलिए जिस कंडिशन में उसे टाइट करें गे उतना एयर प्लॉव इनटेन करने के लिए हमें इसको भी जसे हम फिक्स एक्स लेटर कहते हैं इसको भी हमें थोड़ा से टाइट करना पड़ता है और यह कर दिया तो जैसा कि देखा आपने के हमने फियल Mixture को अपने अपने एकसिडरर को दोनों को क्लॉक्वाइज राइट किया उनकी लिमिट के अकॉर्डिनली अब हम अपनी बाइक को स्टार्ट करेंगे और एंटी क्लॉक्वाइज यह जो हमारा प्रास का स्कुरू ड्राइबर आप देख रहें स्कुरू है इसको हम एंटी क्लॉक्वाइज धीरे-धीरे लूस करेंगे और उस पोजिशन पर लेकर आएंगे जहां पर एक्सिलेटर अपने आप मैक्सिमम स्पीड पर पूटा है वही कार्बुरेटर की अप्टिमम पोजिशन होती है तो हम अपनी बाइक स्टार्ट करते हैं हाई बाइक स्टार्ट हो गई एंटी क्लॉक्वाइज हम इसको धीरे दीरे तब तक धीरे दीरे लाएंगे जब तक की एक्सिलेटर मैक्सिमम आप देख सकते हैं साउंड बदल रहा है बिना हमने रेज दिया एक्सिलेटर को आपने मैक्सिमम स्पीड तक पहुचाया यह इसकी आप्टिमम पोजिशन है यह हमारे कार्बोरेटर की आप्टिमम पोजिशन है आप साउंड सुन सकते हैं बिना एक्सिलेटर को ट्रच किये एक्सिलेटर अपने मैक्सिमम स्पीड पर पहुचा हुआ है अब आईए हम अपना एक्सिलेटर को सैट करते हैं जो की मि दोस्तों सबसे पहले तो मैं तेज बोलूँगा क्योंकि पाइक के साउंड में मेरी आवाज भी आना बहुत जरूरी है हमने अपने कार्बॉरेटर में माइलेज और स्पीड को सेड कर दिया प्रस्तों सबस्तों साउंड में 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 एंड जरूरी है